तो दोस्तों ये रहा हमारे पास Realme C33 mobile। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Realme C33 mobile में smart call setting को इनेबल कैसे किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, आप अपने मोबाइल में smart call setting को इनेबल करके आप अपने मोबाइल को स्मार्ट बना सकते हो और स्मार्ट तरीके से बात कर सकते हो। तो दोस्तों smart call setting को इनेबल करने के लिए आपको यहाँ से अपना सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्मार्ट कंट्रोल्स का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे तीसरे नंबर पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्मार्ट मोशन का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरह का आपका सामने इंटरफेस शो हो जाएगा। अब यहाँ पे यूज स्मार्ट मोशन का ऑप्शन मिलेगा, इसके सामने टिक सबसे पहले आपको यहाँ से इनेबल कर देना है। इस टिक को इनेबल करने के बाद आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे पहला ऑप्शन आता है इजी आंसर का। अब दोस्तों इजी आंसर के सामने टिक है, इस टिक को अगर आप यहाँ पे इनेबल कर देते हो तो दोस्तों इस टिक को इनेबल करने से होता यह है, जैसे कि दोस्तों आपके मोबाइल पे कोई भी कॉल आ रही है और आप अपने मोबाइल को उठा के अपने कान के पास लेके जाओगे तो दोस्तों आपकी कॉल ऑटोमेटिक आंसर हो जाएगी, यानी कि आपकी अब बात होना स्टार्ट हो जाएगा। ये है पहले का ऑप्शन का मतलब। तो दोस्तों यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आता है इजी बेल, इसके सामने टिक है, इस टिक को यहाँ से इनेबल कर देना है। इस टिक को दोस्तों इनेबल करने से दोस्तों होता यह है कि जैसे दोस्तों आपके मोबाइल पे कोई भी कॉल आ रही है और आपके मोबाइल की रिंग जो है बज रही है और आप अपने मोबाइल को उठा लोगे तो दोस्तों आपकी रिंग नहीं बजेगी, आपका मोबाइल वाइब्रेशन में हो जाएगा, यानी कि वाइब्रेट हो जाएगा। दोस्तों इसका दूसरा मतलब रहा ये। अब दोस्तों यहाँ पे तीसरा आ, तीसरा ऑप्शन आता है म्यूट इनकमिंग कॉल्स, इसके सामने ठीक है, इस टिक को यहाँ से आपको इनेबल कर देना है। इस टिक को इनेबल करने से दोस्तों ये हो, होता है जैसे कि आपके मोबाइल पे कोई भी कॉल आ रही है और आप अपने मोबाइल को किसी चीज़ से ढक दोगे तो दोस्तों आपका मोबाइल जो रहेगा वो म्यूट हो जाएगा, यानी कि साइलेंट मोड पे चला जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप Realme C33 mobile में smart call setting को इनेबल कर सकते हो बिल्कुल ही आसान तरीके से। दोस्तों वीडियो से आपको सही जानकारी मिली हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।